हेलो बडीज, कैसे हैं आप सब? Welcome back to my channel. तो आप जो तस्वीर देख रहे हैं थंबनेल में, वो तस्वीर सभी के लिए बहुत डिस्टर्बिंग है। ये तस्वीर है manual scavenging की। आज़ादी के तिहत्तर साल बाद भी हमारे देश का हालत ये है। ये किसी को भी दे, देखकर मजबूर कर देता है सोचने में कि हम किस तरफ, किस डायरेक्शन में जा रहे हैं डेवलपमेंट की। क्या हम सही डायरेक्शन में जा रहे हैं? क्या लोगों को ह्यूमन राइट्स का सही वैल्यू पता है? क्या ह्यूमन राइट्स वायलेट नहीं हो रहे हैं हमारे देश में? जानते हैं manual scavenging के बारे में और न्यूज़ के बारे में डिटेल में। तो न्यूज़ ये है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने <clears throat> मैकेनाइज्ड क्लीनिंग को मैंडेटरी कर दिया है। तो जीओआई ने ये कहा है कि ऑफिशियल यूज होगा मशीन होल का रादर देन मैन होल का, और जो मैकेनाइज्ड क्लीनिंग होगी मतलब मशीन्स का यूज होगा सेप्टिक टैंक्स में, और ये मैंडेटरी होगा। सरकार का ये भी एम है कि ये अगस्त 2021 तक एलिमिनेट कर देगी manual scavenging को। और अगर कोई ऐसी इमरजेंसी का सिचुएशन अराइज होता है तो प्रॉपर गियर और ऑक्सीजन टैंक्स का यूज होगा, क्योंकि आपको पता है कि manual scavenging में जब अंदर जाते हैं तो मीथेन गैस बहुत ज़्यादा होता है, बहुत रिस्की होता है, सांस लेने में बहुत दिक्कत होती है। तो अगर आप ऑक्सीजन सिलेंडर्स के बिना जाएंगे तो बहुत ज़्यादा सफोकेटिंग हो जाएगा। इनफैक्ट सुप्रीम कोर्ट ने इस चीज़ को ऑब्जर्व करते हुए बोला था कि तिहत्तर साल बाद भी देश मजबूर कर रहा है लोगों को कि वो गैस चैम्बर में सांस लेने में मजबूर हो रहे हैं, वो डेथ की तरफ भे, भेजे जा रहे हैं जबरदस्ती। तो देखते हैं कि हमारे यहाँ अभी क्या सिचुएशन है। तो महुआ ने, मिनिस्ट्री ऑफ अर्बन अफेयर्स ने एक चैलेंज इनिशिएट किया है। इस इनिशिएटिव के अंडर स्टेट्स कंपीट करेंगे और 2021 तक ये मैंडेटरी हो जाएगा कि सीवर क्लीनिंग जो होगी वो मैकेनाइज्ड होगी। इसमें प्राइज मनी भी है और बहुत सारी कैटेगरीज में भी मनी दिया गया है। मिनिस्ट्री ऑफ अर्बन अफेयर्स का कहना है क्योंकि फिफ्टींथ के फाइनेंस कमीशन जो अभी अभी आया है जिसका रिपोर्ट, उसका जो प्रायोरिटी एरिया है वो स्वच्छ भारत मिशन है। तो क्योंकि ये टॉप प्रायोरिटी है तो अर्बन क्लीनिंग और मैकेनाइज्ड क्लीनिंग को फंड अलोकेशन में कोई दिक्कत नहीं होगी। In fact social justice and empowerment ministry ने कहा है कि वो अब म्यूनिसिपैलिटीज और कॉन्ट्रैक्टर्स को सेफ्टी गियर्स देने की बजाय, मशीन्स देने की बजाय वो इंडिविजुअली पर्सनल्स को देगी ताकि वो यूज कर पाए इस चीज को। आइए जानते हैं डिटेल में manual scavenging इंडिया में आज़ादी के बाद।
आपको तो पता होगा कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया ने आर्टिकल 17 के अंडर अनटचेबिलिटी को फंडामेंटल राइट्स के अगेंस्ट बोला है। तो 1955 में protection of civil rights act के अंडर स्केवेंजिंग और स्वीपिंग का जो है टारगेट रखा गया था इन्हें इरेडिकेट करने का। 1956 में बहुत सारी कमिटीज आई उसके बाद, जिसमें एक कालेलकर कमीशन है जिसने मैकेनाइजेशन पे बात की थी, मैकेनाइजेशन ड्राई लेट्रिन्स वगैरह का मैकेनाइजेशन का बात की थी। उसके बाद बारहवें कमीशन है, ये सब कमीशंस आए, मलकानी कमेटी, पांड्या कमेटी। तो ये मैनुअल स्केवेंजर के वर्किंग कंडीशंस को रेगुलेट करने के लिए थे। जबकि काका कालेलकर कमीशन जो है वो जो 1956 में आया था उसने मैकेनाइजेशन की बात की थी। तो आप सोच सकते हैं कि आज हम इतने सालों बाद इस चीज़ की बातें कर रहे हैं तो इंडिया कहाँ जा रहा है डेवलपमेंट की तरफ। हमें बार बार, मैं बार बार ये चीज़ बोल रही हूँ क्योंकि आप सोचें कि हम किस तरफ जा रहे हैं। हमें वो एंगल भी, वो सेक्शन ऑफ सोसाइटी को भी देखना पड़ेगा जो रिसीविंग एंड पे है, जो जिसके लिए कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स, जिसके लिए ह्यूमन राइट्स, जिसके लिए फंडामेंटल राइट्स, ये सब तो पता नहीं कौन सी बातें होंगी। तो हमें जानना चाहिए और हमें आ, सोचना चाहिए कि हम क्या कर सकते हैं सोसाइटी के लिए। इसके बाद एक scheduled caste and scheduled tribes prevention of atrocities act 1989 में आया था और फिर उसके बाद national scheduled caste and scheduled tribes finance and development corporation जिसे N S K F D C बोलते हैं, इसमें फाइनेंशियल हेल्प का प्रोविजन था सैनिटेशन के लिए। ये डेवलपमेंट्स हैं। फिर देखेंगे कि 1993 में एक एक्ट आया था जो था the employment of manual scavengers and constructions of dry latrines, 1993 का है। इसमें भी पनिशेबल पनिशेबल एक्ट था ये, जो ड्राई लेट्रिन्स और manual scavenging और इम्प्रिजनमेंट का भी प्रोविजन था। लेकिन आप सोच सकते हैं कि 1993 में एक्ट आया था फिर भी ये हालत क्यों है? क्योंकि इसमें स्टेट को बहुत ज़्यादा आज़ादी दे दी गई थी, स्टेट्स पर रख दिया गया था कि स्कीम्स बनाए, रूल्स बनाए, डायरेक्शन बनाए, तो स्टेट कहीं ना कहीं पूरी तरह से फेल हुई है इसमें। आइए जानते हैं 1993 के एक्ट के बाद 2013 के एक्ट के बारे में। तो इसमें एक डेफिनेशन दिया गया है कि मैनुअल स्केवेंजर्स क्या हैं, जो हैंडल करते हैं अनडिकम्पोज्ड ह्यूमन वेस्ट को। आप इमेजिन करिए कि आपको अनडिकम्पोज्ड ह्यूमन वेस्ट को मैनेज करना पड़े। इसमें एक एक्सेप्शन है कि अगर आप प्रोटेक्टिव गियर के साथ, इक्विपमेंट के साथ करते हैं तो वो manual scavenging नहीं माना जाएगा। देखते हैं कि manual scavenging में क्या-क्या क्लॉजेज हैं, क्या-क्या प्रोविजंस हैं। ये तो पहला कंस्ट्रक्शन और मेंटेनेंस का प्रोहिबिट करता है।
इनसैनिटरी लैट्रिन्स जो हैं उनको, उनका कंस्ट्रक्शन और मेंटेनेंस प्रोहिबिटेड है इसमें। ये रिहेबिलिटेशन की बात करता है मैनुअल स्केवेंजर्स की, उनके फाइनेंशियल हेल्प की बात करता है और इसमें जो इम्प्लीमेंटिंग अथॉरिटी है वो है डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट और लोकल अथॉरिटीज़। और इस एक्ट में जो ऐसा ऑफेंस है manual scavenging का, किसी को फोर्स करना, वो नॉन नॉन बेलेबल और कॉग्निजेबल है। देखते हैं कुछ फैक्ट्स। एक फैक्ट के अकॉर्डिंग, एक सर्वे के अकॉर्डिंग, नेशनल सर्वे था 2019 के अकॉर्डिंग 54,000 मैनुअल स्केवेंजर्स हैं इंडिया में। और ये ग्रिम पिक्चर इसलिए क्योंकि इसमें 11 स्टेट्स का डेटा इंक्लूडेड नहीं है। आप सोच के देखिए कि कितने सारे लोग फोर्स्ड हैं इस तरह के काम करने के लिए क्योंकि उनके इकोनॉमिक कंपल्शन है। फिर अभी 1993 से 2019 तक 800 लोगों का डेथ हो चुका है। जानते हैं इस न्यूज़ के एनालिसिस की तरफ। एनालिसिस क्या है, क्या आप देख सकते हैं, कैसे आप इसे आंसर में यूज कर सकते हैं? क्योंकि हम इंक्लूसिव डेवलपमेंट की बात करते हैं तो ये इंक्लूसिव डेवलपमेंट को थ्रेटन करता है। कैसे? आपने पढ़ा होगा अंबेडकर को, वो बात करते हैं कि राइट टू चूज प्रोफेशन होना चाहिए। क्या हमारे पास ये फ्रीडम है? क्योंकि manual scavenging कास्ट से रिलेटेड है। आप देखेंगे सोसाइटी में आपने पढ़ा होगा प्योरिटी और पोल्यूशन का कंसेप्ट, क्योंकि manual scavenging कास्ट से रिलेटेड है तो कहीं ना कहीं ये एक पर्टिकुलर कास्ट को, एक पर्टिकुलर सेक्शन ऑफ सोसाइटी को रिसीविंग एंड पे रखता है और वो फोर्स्ड होते हैं कि वो प्योरिटी और पोल्यूशन का जो डिमार्केशन है उसके, उस जो लाइन खींची गई है उस लाइन में पोल्यूशन के से रिलेटेड जो है काम करें। ये सोशल जस्टिस डिनाई करता है लोगों को, जो हमारे प्रीएम्बल का है। ये आर्टिकल 17 का भी वायलेशन है, अनटचेबिलिटी। ये आर्टिकल 21 जो right to live with dignity है, राइट टू लाइफ है, जो कि सुप्रीम कोर्ट एवर अपने इंटरप्रिटेशन से इसे बहुत ज़्यादा एक्सपैंड करता जा रहा है, एम्पलीफाई करता जा रहा है। और ये कहीं ना कहीं स्टेट का फेलियर है। क्यों? क्योंकि आर्टिकल 46 में स्टेट को एक डायरेक्टिव है, मॉरल ऑब्लिगेशन है स्टेट पर कि वो वीकर सेक्शंस ऑफ सोसाइटी जैसे एस सी, एस टीज और other weaker sections of society का एजुकेशनल और इकोनॉमिक इंटरेस्ट में काम करे। और आप देखेंगे कि ये एक विशियस लूप क्रिएट करता है क्योंकि इनके पास एक इकोनॉमिक ऑप्शन नहीं होता है, तो क्या होता है कि इनके बच्चे नहीं पढ़ पाते हैं, इनके बच्चों का एजुकेशनल क्वालिफिकेशन कम होता है, तो वो फोर्स्ड होते हैं कि वापस से वो इसी काम की तरफ चले जाएं। तो ये क्या करेगा, एक तो पावर्टी का विशियस साइकिल भी क्रिएट करेगा, दूसरा ये एक पर्टिकुलर सेक्शन ऑफ सोसाइटी को बार बार उसी काम में फोर्स करेगा तो इसमें चिल्ड्रन भी रिसीविंग एंड पे होंगे और मोस्टली जो है विमेन बहुत ज़्यादा रिसीविंग एंड में होते हैं manual scavenging के। और एनालिसिस में आप देखेंगे कि ये हमारे इंटरनेशनल ऑब्लिगेशन को फुलफिल नहीं करता है। अगर हमारे देश में चौवन हज़ार से ज़्यादा लोग अभी भी manual scavenging में इन्वॉल्व है तो हमें जानना चाहिए कि हमारा स्टेट कहाँ फेल कर रहा है, हमारी सरकारें कहाँ फेल कर रही हैं। और क्योंकि इंडिया ग्लोबल पॉस्चर रखता है, ग्लोबल एस्पिरेशंस रखता है, ग्लोबल पावर की बात करता है, तो अगर चौवन हज़ार लोग जो दिखता है कि सोसाइटी में बहुत छोटा सेक्शन है, लेकिन चौवन चौवन हज़ार से जो फैमिलीज रिलेटेड हैं, जो उनसे एसोसिएटेड मेंबर्स हैं, जो मल्टीप्लायर इफेक्ट है उसका, वो अगर हम नहीं कंसिडर करेंगे तो हम बहुत ज़्यादा नैरो व्यू रखेंगे, मायोपिक विजन रखेंगे। फिर देखते हैं कि क्या कर किया जा सकता है। पहला तो रिहैबिलिटेशन क्लॉज जो है 2013 के एक्ट का, उसको हमें प्रॉपरली इम्प्लीमेंट करना होगा। हमें देखना होगा कि रिहैबिलिटेशन वायबल हो। फिर से अगर फाइनेंशियल हेल्प मिल रही है तो जो वर्कर है जिसे रिहैबिलिटेट किया गया है वो फिर से मजबूर ना हो जाए कि वापस से स्केवेंजिंग में आए। उसके पास ऑप्शंस होने चाहिए कि वो कुछ काम कर सके। और ऑप्शंस के लिए क्या ज़रूरी है कि उसका स्किल डेवलपमेंट होना चाहिए। तो गेनफुल एम्प्लॉयमेंट की तरफ उसे ले जाना है। आप इसमें गवर्नमेंट की कोई भी स्कीम लिख सकते हैं, पीएम युवा स्ट्राइव वगैरह इसमें लिखा जा सकता है। हमें सोशल सेक्टर में एक्सपेंडिचर बढ़ाना होगा। आरटीई राइट टू स्कूलिंग का हक देती है, राइट टू एजुकेशन का हक अभी भी दूर दूर तक डिस्टेंट ड्रीम लगता है। हमें इनोवेटिव सॉल्यूशंस की तरफ जाना चाहिए। बैंडीकूट जो रोबोट बनाया था जिसमें क्या है कि वो सेप्टिक टैंक्स को क्लीन कर रहा है, तो कहीं ना कहीं हमें इस तरह के सॉल्यूशंस की तरफ जाना होगा। हमें देखना होगा कि आप देखेंगे स्वच्छ भारत मिशन में क्रिटिसिज्म ये भी आता है कि क्या होता है कि आपने बना तो दिए, टॉयलेट्स बना दिए, लेकिन वाटर का अवेलेबिलिटी नहीं होगा तो आप कैसे जाओगे। फिर नेक्स्ट जो है कि एटीट्यूड भी चेंज करना सोसाइटी में, लोगों के एटीट्यूड में आना चाहिए कि ओडीएफ छोड़े और लोग लोअर सेक्शंस ऑफ सोसाइटी या जिन्हें आप एस सी एस टी या जो रिसीविंग एंड पे है, रहते हैं उन्हें आप डिग्निटी के साथ ट्रीट करें। प्योरिटी एंड पोल्यूशन जैसा नहीं होना चाहिए। ये हिरार्किकल स्ट्रक्चर क्रिएट करता है सोसाइटी में, जिससे क्या होता है कि एक लाइन सा ड्रॉ हो जाता है जिसमें एक सेक्शन ऑफ सोसाइटी जो है वो बहुत ज़्यादा रिच होता है। ऑक्सफैम की रिपोर्ट आपको पता होगी, और एक सेक्शन ऑफ सोसाइटी है जो बहुत ज़्यादा पुअर होता है। तो इनइक्वालिटीज डेवलप होती जा रही हैं। आप अगर वेल्थ की इनइक्वालिटीज को देखना चाहेंगे तो आप ऑक्सफैम की रिपोर्ट ज़रूर पढ़िएगा।
ये है डिटेल्स manual scavenging के बारे में, जो इंडिया की सच्चाई है आज़ादी के तिहत्तर साल बाद भी। ये आप पेपर्स में कैसे यूज़ कर सकते हैं, आप सोसाइटी में यूज़ कर सकते हैं, वल्नरेबल सेक्शन में यूज़ कर सकते हैं, इंक्लूसिव ग्रोथ में अगर बात करते हैं तो देखेंगे कि आप कैसे सोसाइटी का कंडीशन, कैसे कास्टिज्म रोल प्ले करता है पावर्टी में, आप वहाँ यूज़ कर सकते हैं, आप एथिक्स में यूज़ कर सकते हैं, आप एटीट्यूडनल चेंज एसेज में यूज़ कर सकते हैं। ये डेटा आप कहीं भी यूज़ कर सकते हैं।
That's it from my side. Thank you for watching my channel. If you liked my video, please subscribe and share. And if you think there's any improvement required, please, please comment on the section below.